एक रिलेशन स्कीमा गिवन है उस पर ये कुछ FDs हैं ओके होल कर रही है करा which of the following is a candidate की तो अगर इस तरह का question आता तो आप क्या करोगे जो option गिवन है उनका attribute set closure निकालोगे ओके अगर उनका attribute set closure R के equivalent आ गया ओके तो वो candidate की possible हो सकती है ओके है नहीं क्यों को कहीं ऐसा तो नहीं कि वो super key हो मिन्स दो option में R के equal आ रहा हो तो फिर आपको ये check करना पड़ेगा कि उनमें से minimal super key काउंसी है ओके तो A का मैंने यहाँ पे closure निकाला पहले option का तो ये सिर्फ A ही मिलेगा क्योंकि A अकेला कुछ derived नहीं कर रहा है not equal to R इसका मतलब ये तो candidate की नहीं है अब बात करेंगे ABC की तो ABC से ABC itself उनका closure में itself तो पहले आता ही आता है अब ABC क्या और determine कर सकता है B determine कर रहा है C को जो की already लिखा हुआ है बाकी ABC तीनों मिल के और कुछ determine नहीं करते हैं इतना हिसका closure आएगा which is not equal to R and therefore ABC भी क्या है तीनों मिल के साथ candidate की नहीं बना सकते हैं अब अगर बात करें AB की ओके तो AB का closure AB तो आएगा ही आएगा BC को भी determine कर रहा तो इसमें C आएगा लेकिन जैसा कि आपने यहां देखा कि ABC के बाद मिल करके कुछ और extra determine नहीं कर पा रहे थे तो मतलब AB भी क्या नहीं है AB भी candidate की या सूपर की नहीं है अब चेक करते हैं last को ABD और यहां से अब ABD का इसमें closure में attributes at closure में ABD तो आएगा ही आएगा B से C भी determine हो रहा तो यहां C भी आएगा और यहां से देख लो AD A और D वो क्या determine कर रहा है E को B और E यह है यह क्या determine कर रहे है F को A और F यह मिलके क्या determine कर रहे है G को A, B, C, D, E, F, G OK, complete आपको क्या मिल चुका है complete schema मिल चुका है So, A, B, D is minimal वैसे तो इसको मैं पहले क्या कहता हूँ is super की अभी थोड़ी देर में बोलूँगा कि यह minimal super की है देखना यहां से A, B क्या था A, B दोनों मिल करके भी R को determine नहीं कर पा रहे थे तो अगर मैंने A, B में D, A क attribute और add कर दिया तो क्या हो रहा है तो R को determine कर रहे है इसका मतलब यह क्या हुआ यह जो super की है यह क्या है minimal है इसमें A, B, D में मतलब जो function dependency hold कर रही है यह यह है और इसमें यह क्या है यह candidate की है minimal super की है मतलब A, B, D में से अगर एक भी attribute आपने हटा दिया तो फिर relation के each triple को uniquely determined नहीं किया जा सकता है and therefore the correct option is D only okay and that's done